दोस्तों आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। जैसा कि सभी को पता है फ्रेंड्स कि 16 दिसंबर को forest guard का एग्जाम है फ्रेंड्स, तो एग्जाम के दृष्टिकोण को देखते हुए फ्रेंड्स आपको ये वीडियो प्रोवाइड करा रहा हूँ। इसमें फ्रेंड्स आपका जैव पारिस्थितिकी, जैव विविधता के साथ साथ पर्यावरण से संबंधित टोटल इक्यावन महत्वपूर्ण प्रश्न को शामिल किए हैं फ्रेंड्स। सभी वन लाइनर है क्योंकि समय आपके पास कम है फ्रेंड्स। मैं कोशिश करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप लोग को प्रोवाइड करूं। तो देखिए फ्रेंड्स, एक वीडियो कल और मैं अपलोड करूंगा फ्रेंड्स जो इसी टॉपिक से संबंधित रहेगा, पर्यावरण, जैव विविधता और आपको पारिस्थितिकी तंत्र से। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि फ्रेंड्स forest guard का एग्जाम है फ्रेंड्स, और आपको उसमें जैव विविधता और पारिस्थितिकी तंत्र के साथ साथ आपको पर्यावरण से प्रश्न अवश्य पूछा जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए सभी प्रश्न को आप याद कर लें फ्रेंड्स। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट देख लेते हैं इक्यावन महत्वपूर्ण प्रश्न को, याद करते चलिए फ्रेंड्स, समय आप लोग के पास बहुत कम है। पहला सवाल है फ्रेंड्स का आपका दस प्रतिशत का नियम किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो देखिए जो दस प्रतिशत का नियम है वो दिया था किसने फ्रेंड्स? रेमंड लिंडमैन ने दिया था। रेमंड लिंडेमैन ने दिया था। देखिए फ्रेंड्स ये दस प्रतिशत का नियम क्या होता है इसको भी देख लें कि यह नियम ऊर्जा के खाद्य के रूप में एक पोषी स्तर से दूसरी पोषी स्तर तक पहुंचाने से संबंधित है। यानी एक पोषी स्तर से जब दूसरे पोषी स्तर तक ऊर्जा जाता है फ्रेंड्स तो कितना दस परसेंट का उसमें ह्रास होता है। यही नियम किसने दिया था? तो रेमंड लिंडेमैन ने दिया था। चलिए सवाल नंबर दो है फ्रेंड्स कि इकोलॉजी किन के मध्य पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है? तो देखिए इकोलॉजी जो पारिस्थितिकी है फ्रेंड्स वो जीव और वातावरण, जीव और वातावरण के मध्य पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। सवाल नंबर तीन है आपका फ्रेंड्स कि सर्वाधिक अस्थायी पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन दिया रहेगा फ्रेंड्स, महासागर रहेगा, स्थलीय रहेगा, इस तरह से रहेगा। तो सर्वाधिक अस्थायी पारिस्थितिकी तंत्र है जो आपको महासागर है। चलिए फ्रेंड्स सवाल नंबर चार को देखते हैं। सवाल नंबर चार है कि स्थलीय पारिस्थितिकीय तंत्र में जीव भार का पिरामिड कैसा होता है? बहुत ही टॉप मोस्ट भी सवाल है फ्रेंड्स कि जो स्थलीय पारिस्थितिकीय तंत्र होते हैं उसमें जीव भार का जो पिरामिड होता है फ्रेंड्स वो कैसा होता है? तो सीधा होता है। चलिए सवाल नंबर पाँच को देखते हैं। सवाल नंबर पाँच आपका है फ्रेंड्स कि जीव भार का पिरामिड किस पारिस्थितिकी तंत्र में उल्टा बनता है? तो देखिए फ्रेंड्स जलीय परितंत्र में जीव भार का जो पिरामिड होता है वो कैसा बनता है? उल्टा बनता है। सभी को याद कर लिया फ्रेंड्स, ये हो सकता है इससे दो चार प्रश्न आपको एग्जाम में आ जाए। अगला सवाल है कि पारिस्थितिकी तंत्र की ऊर्जा का प्रमुख स्रोत किसे माना जाता है? तो किसको माना जाता है फ्रेंड्स? तो सौर्यिक विकिरण को ही माना जाता है। सवाल नंबर सात को देखें कि पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? ये देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है प्रश्न। तो इकोसिस्टम यानी पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो एजी टांसले ने किया था। किसने? एजी टांसले ने किया था।
चलिए सवाल नंबर आठ को देखते हैं फ्रेंड्स। सवाल नंबर आठ आपका है कि पृथ्वी पर सबसे बड़ा बायोम कौन सा है? बायोम यानी प्रदेश कह सकते हैं फ्रेंड्स, जैव क्षेत्र कह सकते हैं। तो देखिए पृथ्वी पर सबसे बड़ा जैव क्षेत्र कौन सा है? तो आपका जलीय बायोम है, क्योंकि फ्रेंड्स पृथ्वी का तीन हिस्सा में जल है। चलिए सवाल नंबर नौ को देखते हैं फ्रेंड्स। सवाल नंबर नौ है कि एबोनी तथा महगोनी, ठीक है, महगोनी वृक्ष किन वनों से संबंधित है? ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए एबोनी और महगोनी वृक्ष है जो आपका उष्णकटिबंधीय सदा सदाबहार वन में पाया जाता है। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपका। एबोनी और महागोनी वृक्ष है जो कहाँ पाया जाता है? तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों में पाया जाता है। सवाल नंबर दस को देखिए फ्रेंड्स, साल, साबुन तथा शीशम किस बायोम के वृक्ष है? ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए साल हो गया, यहाँ साबुन नहीं होगा फ्रेंड्स, सागौन होगा। ठीक है, साल, सागौन तथा शीशम किस बायोम के वृक्ष है? तो आपको ये मानसूनी वन बायोम के वृक्ष है। साल, सागौन, क्या होगा यहाँ पर फ्रेंड्स? सागौन, ठीक है, सा साल, सागौन तथा शीशम है जो मानसूनी वन बायोम का वृक्ष है। सवाल नंबर ग्यारह है फ्रेंड्स आपका कि किस वृक्ष को पारिस्थितिकी शत्रु इको इनेमी, ठीक है फ्रेंड्स, किस वृक्ष को पारिस्थितिकी शत्रु यानी इको इनोमी कहा जाता है? तो आपको यूकलिप्टस को कहा जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसको इस तरह से भी पूछा जाता है, पारिस्थितिकी का आतंकवाद किसे कहा जाता है? तो यूकलिप्टस को भी कहा जाता है, पहले मैं बता चुका हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा किस वृक्ष को पारिस्थितिकी का शत्रु कहा जाता है, इको इनेमी कहा जाता है, तो यूकलिप्टस वृक्ष को कहा जाता है। सवाल नंबर बारह को देखिए कि रेनडियर किस जैव क्षेत्र यानी बायोम का जंतु है? तो देखिए रेनडियर एक तरह का भेड़ है फ्रेंड्स, जो कहाँ पड़ता है? टुंड्रा प्रदेश में, टुंड्रा बायोम में पाया जाता है। चलिए सवाल नंबर तेरह को देखिए। सवाल नंबर तेरह फ्रेंड्स कि भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग द्वारा कब से वन रिपोर्ट का प्रकाशन किया जा रहा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, लास्ट समय में वन लाइनर प्रश्न को ही ज़्यादा पढ़ना चाहिए फ्रेंड्स, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न आपको कवर होगा। तो मैं कोशिश करूंगा फ्रेंड्स वन लाइनर जितना ज़्यादा से ज़्यादा कल शाम तक आपको प्रोवाइड कर दूं फ्रेंड्स, ताकि परसों आपको एग्जाम दे सके। तो है फ्रेंड्स तेरह नंबर प्रश्न है कि भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग द्वारा कब से वन रिपोर्ट प्रकाशन किया जा रहा है? इसका जो राइट आंसर है फ्रेंड्स उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में। ठीक है, देखिए ये जो भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग वो कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स? तो देहरादून में पड़ता है। तो देखिए देहरादून स्थित भारतीय वन सर्वेक्षण संस्थान के द्वारा प्रति दो वर्ष के अंतराल पर भारत वन स्थिति रिपोर्ट प्रकाशित किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी आपका जो भारत वन स्थिति रिपोर्ट प्रस्तुत किया जाता है, प्रकाशित किया जाता है कितने वर्ष में? तो प्रत्येक दो वर्ष में। और कब से किया जा रहा है फ्रेंड्स? तो उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में। ऐसे भारतीय वन सर्वेक्षण भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग की स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुआ था फ्रेंड्स, और सतासी से आपका ये रिपोर्ट प्रकाशित किया जा रहा है। चलिए सवाल नंबर चौदह को देखते हैं फ्रेंड्स कि लानोस तथा कंपोस्ट घास किस प्रदेश में पाई जाती है? तो देखिए लानोस तथा कंपोस्ट घास है जो फ्रेंड्स आपका उष्णकटिबंधीय घास बायोम या प्रदेश में पाया जाता है। कहाँ? उष्णकटिबंधीय घास।
चलिए अगला सवाल है आपका फ्रेंड्स कि भारत में किस क्षेत्र को पारिस्थितिकी उष्ण स्थल यानी इकोलॉजिकल हॉट स्पॉट की संज्ञा दी गई है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स। तो भारत के किस क्षेत्र को पारिस्थितिकी उष्ण यानी इको इकोलॉजिकल हॉटस्पॉट की संज्ञा दी गई है? तो पश्चिमी घाट को दी गई है। चलिए सवाल नंबर सोलह को देखते हैं फ्रेंड्स। सवाल नंबर सोलह, सर्वप्रथम जैव विविधता शब्द का प्रयोग किसने किया था? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स। तो देखिए जैव विविधता शब्द का सर्व सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? वाल्टर जी रोसेन ने किया था। सर्वप्रथम जैव विविधता ने बायोडाइवर्सिटी शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो वाल्टर जी रोसेन ने किया था। चलिए सवाल नंबर सत्रह को देखते हैं। सवाल नंबर सत्रह आपका है फ्रेंड्स कि किस भौगोलिक क्षेत्र को जैव विविधता का भंडार कहा जाता है? टॉप मोस्ट भी सवाल है फ्रेंड्स। तो किसको कहा जाता है? उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों को कहा जाता है। किस भौगोलिक क्षेत्र को जैव विविधता का भंडार कहा जाता है? तो उष्णकटिबंधीय वनों को कहा जाता है। सवाल नंबर अठारह को देखिए फ्रेंड्स, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा दशक 2011 से 20, ठीक है, को किस रूप में घोषित किया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स। तो कैसा? जैव विविधता दशक घोषित किया गया है। याद रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा दशक 2011 से 20 को किस रूप में घोषित किया गया है? तो जैव विविधता दशक घोषित किया गया है। सवाल नंबर उन्नीस को देखिए फ्रेंड्स कि जैव विविधता हॉट स्पॉट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? ठीक है, हॉट स्पॉट शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था फ्रेंड्स? तो नॉर्मन मायर्स ने किया था। याद रखिएगा किसने? नॉर्मन मायर्स ने किया था। चलिए सवाल नंबर देखिए फ्रेंड्स, ये भी याद रखिएगा कि वर्तमान में अगर आप पूछा जाए कि जैव विविधता का हॉट स्पॉट की संख्या कितनी है फ्रेंड्स, तो विश्व में इसकी संख्या भी कितना है? छत्तीस। याद रखिएगा वर्तमान में विश्व में हॉट स्पॉट की संख्या कितनी है? तो छत्तीस है। चलिए सवाल नंबर बीस को देखते हैं फ्रेंड्स कि भारतीय राष्ट्रीय जैविक विविधता प्राधिकरण कहाँ स्थापित किया गया है? ठीक है, तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय जैविक विविधता प्राधिकरण आपको चेन्नई में स्थापित किया गया है फ्रेंड्स। कब किया गया? तो दो हज़ार तीन में स्थापित किया गया है। सवाल नंबर इक्कीस को देखें कि भारत में अति सघन वनों, हाई डेंस फॉरेस्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स कि भारत में अति सघन वनों यानी हाई डेंस फॉरेस्ट का सर्वाधिक क्षेत्र किस राज्य में पाया जाता है? तो अरुणाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर वनों जो बहुत सघन है। तो फ्रेंड्स ऐसे प्रश्न पूछा जाता है कि भारत में सबसे अधिक वन कहाँ पाया जाता है? तो मध्य प्रदेश में पाया जाता है फ्रेंड्स। लेकिन पूछा जाए कि भारत में अति सघन वनों का सर्वाधिक क्षेत्र किस राज्य में पाया जाता है? तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। सवाल नंबर बाईस को बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स कि एम स्ट्रिप्स, एम स्ट्रिप्स शब्द किससे संबंधित है? बहुत ही टॉप मोस्ट भी सवाल है फ्रेंड्स। तो देखिए एम स्ट्रिप्स शब्द है जो बाघ अभ्यारण्य के रख रखाव से संबंधित है। चलिए सवाल नंबर तेईस को देखते हैं फ्रेंड्स कि भारत ने जैव सुरक्षा उपसंधि, जिसे अंग्रेजी में क्या कहते हैं, प्रोटोकॉल कहते हैं, भारत ने जैव सुरक्षा उपसंधि यानी प्रोटोकॉल पर कब हस्ताक्षर किए? कब किए थे? तो तेईस जनवरी दो हज़ार इक्कीसवीं को भारत ने हस्ताक्षर किया था। सवाल नंबर चौबीस को देखिए फ्रेंड्स कि भारत सरकार द्वारा जैव विविधता अधिनियम कब पारित किया गया? तो भारत सरकार द्वारा जो जैव विविधता अधिनियम है वो वर्ष 2002 में पारित किया गया था। चलिए फ्रेंड्स सवाल नंबर 25 को देखिए। सवाल नंबर 25 है, भारत का प्रथम समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स कि भारत का प्रथम समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थापित है? तो कच्छ की खाड़ी में स्थापित है। सवाल नंबर 26 को देखिए फ्रेंड्स कि फ्लाइंग फॉक्स जिसे फ्लाइंग फॉक्स जिसे ग्रेट इंडियन फ्रूट बट भी कहा जाता है, यह क्या है? तो देखिए फ्लाइंग फॉक्स जिसे ग्रेट इंडियन फ्रूट बट कहा जाता है वो क्या है? चमगादड़ों की एक प्रजाति है। देखिए इस टाइप का प्रश्न आपको पूछा जा सकता है फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। फ्लाइंग फॉक्स जिसे ग्रेट इंडियन फ्रूट बट कहा जाता है वो क्या है? चमगादड़ों की एक प्रजाति है। सवाल नंबर 27 को देखिए फ्रेंड्स कि रेड डाटा बुक अथवा रेड लिस्ट किस संगठन से संबंधित है? किसके द्वारा ये बुक जारी किया जाता है फ्रेंड्स? टॉप मोस्ट वीवीआई सवाल है। तो आपका आई यू सी एन, याद रखिएगा friends, I U C N के द्वारा जारी किया जाता है, यानी इससे संबंधित है। तो रेड डाटा बुक अथवा रेड लिस्ट किस किस संगठन से संबंधित है? तो आई यू सी एन से संबंधित है। सवाल नंबर 28 को देखिए फ्रेंड्स कि कौन सी औषधि गिद्धों की संख्या में कमी के लिए उत्तरदायी है? तो देखिए डाई डाइक्लोफेनिक सोडियम है जो फ्रेंड्स आपका औषधि है जो गिद्धों की संख्या की कमी के लिए उत्तरदायी है। सवाल नंबर 29 को देखिए फ्रेंड्स कि भारतीय जीव जंतु कल्याण बोर्ड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो भारतीय जीव जंतु कल्याण बोर्ड का मुख्यालय है जो आपका बल्लभगढ़ में स्थित है। बल्लभगढ़ कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स? तो आपका हरियाणा स्टेट में पड़ता है। सवाल नंबर 30 को देखें फ्रेंड्स कि वृक्षों पर रहने वाले किस स्तनधारी का जूलॉजिकल नाम एलुरस फ्लैंगस है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स। देखिए वृक्ष पर ये रहता है और स्तनधारी है तो उसका किसका है जो जूलॉजिकल नाम है जो एलुरस फ्लैंगस है? तो रेड पांडा का जूलॉजिकल नाम है जो एलुरस फ्लैंगस है। देखिए डायरेक्ट इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में फ्रेंड्स 16 दिसंबर को कि एलुरस फ्लैंगस किसका है जो जूलॉजिकल नाम है? तो रेड पांडा का जूलॉजिकल नाम है। सवाल नंबर 21 को देखिए, भारत में रेड पांडा के प्राकृतिक आवास कहाँ पाए जाते हैं? तो रेड पांडा का भारत में प्राकृतिक आवास है जो उत्तरी पूर्वी भारत के उप हिमालय क्षेत्रों में पाया जाता है। उत्तरी पूर्वी भारत के उप हिमालय क्षेत्रों में भारत में रेड पांडा का प्राकृतिक आवास पाया जाता है। सवाल नंबर 32 को देखिए, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान किस जंतु के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स। तो देखिए दाचीगाम जो राष्ट्रीय उद्यान है जो आपका हंगुल मृग के लिए संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। दाचीगाम है जो कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स राष्ट्रीय उद्यान? तो जम्मू कश्मीर में पड़ता है, ये भी याद रखिएगा, पूछा जाता है। तो दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान किस जंतु के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? तो हुंगुल मृग के लिए प्रसिद्ध है। सवाल नंबर 33 को देखिए फ्रेंड्स कि भारत में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो नाम दफा उसका नाम है फ्रेंड्स, और कहाँ है? ये अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। सवाल नंबर चौंतीस को देखें कि धान का पौधा नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करता है? बहुत ही टॉप मोस्ट वीवीआई सवाल है फ्रेंड्स। तो देखिए जो धान का पौधा है वो नाइट्रोजन को अमोनियन के रूप में ग्रहण करता है। चलिए सवाल नंबर पैंतीस को देखते हैं फ्रेंड्स। सवाल नंबर पैंतीस आपका है कि भारत के किन राज्यों को जैव विविधता का द्वार कहा जाता है? तो देखिए पूर्वोत्तर राज्यों, भारत के जो पूर्वोत्तर राज्यों है फ्रेंड्स उसको विविधता का, जैव विविधता का द्वार कहा जाता है। किसे? पूर्वोत्तर राज्यों को। चलिए सवाल नंबर छत्तीस को देखते हैं फ्रेंड्स कि भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान का नाम क्या है तथा कहाँ स्थित है? तो भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है जो फ्रेंड्स उसका नाम है साउथ बटन द्वीप। क्या नाम है? साउथ बटन द्वीप। और कहाँ पड़ता है? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। याद रखिएगा भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन है? साउथ बटन द्वीप, अंडमान निको और निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। सवाल नंबर थर्टी सेवन को देखिए फ्रेंड्स कि भारत को कितने जैव भौगोलिक क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? तो देखिए बहुत ही टॉप मोस्ट भी सवाल है फ्रेंड्स कि भारत के कितने जैव भौगोलिक क्षेत्रों में विभाजित किया है? तो दस भागों में, दस भौगोलिक क्षेत्र विभागों में आपको विभाजित किया गया है। सवाल नंबर अड़तीस को देखें कि किस वृक्ष को कल्प वृक्ष की उपमा प्रदान की गई है? तो आपका नारियल वृक्ष को कल्प वृक्ष की उपमा प्रदान की गई है। सवाल नंबर देखिए फ्रेंड्स उनचालीस को देखें कि भारत में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान पक्षियों के स्वर्ग के नाम से प्रसिद्ध है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है फ्रेंड्स। तो भारत का कौन सा वो राष्ट्रीय उद्यान है जो पक्षियों के स्वर्ग के नाम से प्रसिद्ध है? तो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है फ्रेंड्स, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पड़ता है? तो आपका भरतपुर राजस्थान में पड़ता है। ये भी याद रखिए, पूछा जाता है केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो भरतपुर राजस्थान में पड़ता है। सवाल नंबर चालीस को देखिए फ्रेंड्स कि वर्तमान में भारत में कुल कितने जैव मंडल रिजर्व है? तो टोटल अठारह जैव मंडल रिजर्व है। कितने? एटीन, अठारह। सवाल नंबर फोर्टी वन को देखिए फ्रेंड्स कि सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में है? ये भी बार बार एग्जाम में रिपीट होता है फ्रेंड्स। तो देखो सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान है जो आपको राजस्थान राज्य में स्थित है। सवाल नंबर फोर्टी टू को देखें, मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड, बहुत ही टॉप मोस्ट भी सवाल है फ्रेंड्स कि मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन है? तो देखिए मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में सर्वप्रथम कौन सा उद्यान को शामिल किया गया था? तो केव, केवलादेव उद्यान को शामिल किया गया था। और देखिए केवलादेव जो साइबेरियन क्रेन नामक प्रवासी पक्षी का आश्रय स्थल है। ठीक है फ्रेंड्स, साइबेरियन क्रेन नामक प्रवासी पक्षी का आश्रय स्थल है केवलादेव। इसी को है जो फ्रेंड्स मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल किया गया है सर्वप्रथम। ठीक है, तो चलिए सवाल नंबर 43 को देखें, दाचीगाम सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान। ध्यान रखिएगा राष्ट्रीय उद्यान है, अभी बताया था फ्रेंड्स दाचीगाम और सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ये जम्मू कश्मीर में पड़ता है। चलिए सवाल नंबर 44 को देखिए फ्रेंड्स, सवाल नंबर 44 है पर्यावरण संरक्षण हेतु वर्ष उन्नीस इकसठ में स्थापित वर्ल्ड वाइड फंड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये दो प्रश्न इसमें बन रहा है फ्रेंड्स कि आपका वर्ल्ड वाइड फंड की स्थापना क्यों किया गया था? तो पर्यावरण संरक्षण हेतु। कब किया गया था? तो उन्नीस सौ इकसठ में। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा कि वर्ल्ड वाइड फंड का क्यों स्थापना किया गया था फ्रेंड्स, तो पर्यावरण संरक्षण हेतु कब किया गया था? तो उन्नीस सौ इकसठ में। और इसका मुख्यालय जो कहाँ है? तो ओस्लो में। ओस्लो कहाँ पड़ता है? नॉर्वे में। चलिए सवाल नंबर फोर्टी फाइव को देखिए फ्रेंड्स कि भारत के किस राज्य में सर्वाधिक संख्या में राष्ट्रीय पार्क स्थित है? सबसे अधिक राष्ट्रीय पार्क भारत के किस राज्य में स्थित है? तो आपका मध्य प्रदेश में स्थित है। सवाल नंबर फोर्टी सिक्स को देखें कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो देखिए एरिया यानी क्षेत्रफल की दृष्टिकोण से सबसे बड़ा है जो नागार्जुन सागर, जो कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स? आंध्र प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। ये क्या है? टाइगर रिजर्व है। नागार्जुन सागर है जो टाइगर टाइगर रिजर्व है जो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा है और कहाँ पड़ता है? आंध्र प्रदेश में। फोर्टी सेवन को देखिए फ्रेंड्स कि कान्हा राष्ट्रीय उद्यान किस जंतु के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। ये देखिए कान्हा राष्ट्रीय उद्यान पड़ता है कहाँ फ्रेंड्स? तो ये मध्य प्रदेश में पड़ता है। ये भी याद रखिएगा कहाँ पड़ता है आपका? ये एमपी में पड़ता है और ये बारहसिंगा के लिए प्रसिद्ध है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। चलिए सवाल नंबर फोर्टी एट को देखिए फ्रेंड्स कि किसे गंगा के टाइगर की उपमा दी जाती है? तो गंगा के टाइगर किसे कहा जाता है? तो डॉल्फिन को गंगा के टाइगर कहा जाता है। सवाल नंबर उनचास को देखिए फ्रेंड्स, नीला पट्टू पक्षी विहार अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट है। तो नेल्लौर में। नेल्लौर कहाँ पड़ता है? आंध्र प्रदेश में। याद रखिए नीला पट्टू पक्षी विहार अभ्यारण्य आपका नेल्लौर आंध्र प्रदेश में है। चलिए सवाल नंबर पचास को देखिए फ्रेंड्स, सलीम अली पक्षी विहार अभ्यारण्य कहाँ है? देखिए फ्रेंड्स एक सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान है, यहाँ पर कंफ्यूज हो जाएगा फ्रेंड्स, ध्यान से सुनिएगा। देखिए सलीम अली अगर जो आपका राष्ट्रीय उद्यान रहेगा तो जम्मू कश्मीर हो जाएगा फ्रेंड्स, लेकिन सलीम अली पक्षी विहार अभ्यारण्य पूछा जाए तो ये पड़ता है चौराओ मांडवा नदी के पास गोवा में पड़ता है। ठीक है फ्रेंड्स, कहाँ पड़ता है? गोवा में। कहाँ? चौराओं में। और किस नदी? मांडवा नदी के पास में सलीम अली पक्षी विहार अभ्यारण्य है। चलिए फ्रेंड्स सवाल नंबर देखिए नोट्स में यहाँ लिख दिया है फ्रेंड्स आपका कि सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान जम्मू कश्मीर में पड़ता है। तो यहाँ कंफ्यूजन होना है फ्रेंड्स, सलीम अली पक्षी विहार है जो आपको गोवा में है और सलीम अली राष्ट्रीय उद्यान है जम्मू कश्मीर में है। इस वीडियो का लास्ट सवाल फ्रेंड्स और टॉप मोस्ट वीवीआई सवाल है कि इको मार्क क्या है? तो देखिए पर्यावरण अनुकूल उत्पादों को भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा प्रदान किया गया यह प्रमाण चिन्ह है इको मार्क। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड्स तो लाइक जरूर करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा फ्रेंड्स। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिया फ्रेंड्स, क्योंकि आपको इस पर कंटिन्यू वीडियो प्रोवाइड अब किया जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, जो एग्जाम रहेगा फ्रेंड्स उसी के हिसाब से, उस एग्जाम के हिसाब से आपको वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए ये सभी प्रश्न को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं फ्रेंड्स, क्योंकि forest guard का एग्जाम है फ्रेंड्स, हो सकता है इससे बहुत सारा प्रश्न आपको लड़ जाए। एक वीडियो कल मैं और प्रोवाइड कराऊंगा फ्रेंड्स, उसमें कोशिश करूंगा फ्रेंड्स कि आपका जैव विविधता, पारिस्थितिकी और पर्यावरण से कम से कम सौ प्रश्न को और आपको प्रोवाइड करा दूँ फ्रेंड्स, ताकि आप लोग फटाफट उसका रिवीजन कर ले। ठीक है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।